हेलो एबरिवन कैसे हैं आप सब मैं दिविया आप सभी का मेरे एक नए ब्लोग में फिर से स्वागत करती हूँ मैं आसा करती हूँ कि आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे जहां भी होंगे स्वास्ता सुरचित होंगे और अपने अपनी दुनिया में बहुत खुस होंगे चूले की लिपाई के साथ आज के ब्लोग के शुरुआत हो रही है तो यहां पर मैं गोबर से पुरे चूले की अच्छे से लिपाई कर रही हूँ और पुरा आंगन को भी लिपना है तो चूले में जो राख है वो थोड़ा सा गरम है इसलिए मैंने राख को नहीं निका रहा है पुरा और यहां पर पुरा अच्छे से लिप ले रहे हैं गोबर से और थोड़ा बहुत राख हम लोग चूले में ही छोड़ देते हैं इससे चूला जलाने में अच्छा सुईधा होता है थोड़ा सा मीटी तेल डाल लो राख में और उसके बाद चूला बहुत अच्छा से जलता है इसलिए पूरा राख को निकालते भी नहीं है तो यहां पर पूरा अच्छा से गोबर से लिपने का जो काम है वो में कर रही हूँ तो चूला को लिपने के बाद में पूरा आंगन को भी लिपना है तो यहां पर आंगन को भी लिपना सुरू कर दिये है और यहां पर दोनों बच्चे खेल रहे हैं और यस के पापा पेपर पड़ रहे हैं तो यहां पर मुझे लिपना था तो मैं इन लोगों को बोलने वाली थी कि यहां पर से भागे आप लोग तो यहां पर इन लोगों को बोलने से पहले ही यह लोग भाग जाते हैं और कहते है ना कि समझदारों के लिए इसारा ही काफी होता है तो ये लोग समझ गए कि अभी हम लोग भी थोड़ा सा लग जाएगा हम लोग में गोबर तो इसलिए से लोग सबसे अच्छा है कि यहां से भाग जाते हैं और अभी ठंड का मौसम है तो बच्चे के कपड़े बहुत जादे हो जाते हैं, बच्चों के कपड़े तो बहुत सारे गरम कपड़े होते हैं, स्वेटर वगेरा तो उन सभी को धोना पड़ता है। बाहर में ही कंगी कर लेते हैं, अंदर में पता नहीं चलता है, नीचे मिगी जाते हैं तो पता नहीं चलता है, इसलिए बाहर में ही कंगी कर लेते हैं। आज रात के खाने में बनाने वाले है आलु वाली पीठा, तो यहाँ पर आलु को बोईल कर लिए है जो कूकर आलु में और को च्छी लेंगे आलू आली पीठा बहुत अच्छी लगती है खाने में और बहुत दिन से मन कर रहा था कि आलू आला पीठा बना के खाएं तो इसलिए आज आलू आला पीठा बनाएंगे तो यहां पे सभी आलू को छील के रख ले रहे हैं एक थाली में और उसके बाद इंप्यास टमाटर धनिया पता इन सभी चीजों को काटके एक थाली में रख ले रहे हैं और उसके बाद चलेंगे चूले पे बनाने के लिए तो सबसे पहले यहां पे अच्छे से सभी चीजो की तैयारी कर लेते हैं और उसके बाद में खाना बनाएंगे और सभी लक्डिया खतम हो गई थी तो यहां पर यहां पर यह पापा को बोले हैं लक्डी काटने के लिए तो यहां पर यह लक्डी काट दे रहे हैं और उसके बाद में इसको ले जाएंगे फिर जूला ममी जी गई थी बारी और बारी में पटाने का काम हो रहा था आज पानी पटाने का तो यहां पर पानी पटा के सभी पाइफ को लेकर आई है और अभी इसको रख दे रही है घर में और यहां पर मैं लकडियों को ले जारी है चूले के पास में आलू का पीठा बनाने के लिए आलू को गैस में ही बोईल कर लिए हैं पर चूला में इसका मसाला तयार करेंगे तो यहां पर चूला को जला ले रहे हैं और कड़ाई चड़ा दिये हैं तो यहां कढ़ाई पे दे दिये है सरसो का तेल गरम होने के लिए और जब तेल गरम होगा तब इसमें डालेंगे सभी मसाले और उसके बाद आलू को भूनना है और यहां पे यह देखिए यस का खिलो ना यह सेलो टेप लगा दिया है पूरा एरो प्लेन में इसका आदत है सेलो टेप से खिलने का और पूरा सेलो टेप चिपकाने का तेल गरम हो गया था तो इसमें मैंने जीरा डाल तीसलिया और जीरा जब चटख जाएगा तो उसके बाद भूल गई सायद तो इसलिए अभी बता दे रही हूं और उसके बाद में नमक डाल दिया और नमक डालने के बाद टमाटर पग गया तो इसके बाद यहां पर बस डेली यूज के जो मसाले आते हैं हमारे घर में बस वही मसालो को डाले हैं जैसे की हल्दी पौड़ और सबजी मसाला तो मसाले अच्छे से पग गया तो इसके बाद में आलू जो अच्छे से मैस करके रखे हैं वही आलू को डाल दे रहे हैं और उसके बाद में इसको अच्छे से मिला लेंगे और उसके बाद में लास्ट मेस में धनिया का पत्ता भी एट करेंगे इटली के साथ चेम पानी लेके आया है और इसको दे देंगे चूलें बनने के लिए और यहाँ पर आलू का जो मसाला है वो पुरा रेडी हो गया है तो इसको उतार लेंगे और उसके बाद में इटली का साचा को चड़ा देंगे गरम होने के लिए पानी तो यहाँ एक बरतन में चावल का आटा ले आये हैं और यह खौलतावा पानी है उसी से ही आटा लगाना है तो यहाँ पर आटे में नमक डाल दिये हैं नमक डाल के इसको अच्छे से मिला ले रहे हैं और उसके बाद में गरम पानी से ही आटा को पुरा लगाना है और यही काम सबसे बड़ा टफ होता है इस रोटी बनाने में गरम पानी डालने से जो होता है हाथ से आप इसको चला नहीं सकते हैं तो इसको चलाने के लिए एक चमच की सायता पड़ती है तो यहाँ पर बड़े वाले चमच से अच्छे से मिला मिला के चला के इसको अच्छा से आठा का डो लगाने का कोशिस कर रहे हैं और हाथों से चूना इसको बहुत मुस्किल है क्योंकि पूरा खौलतावा पानी से इसको आठा लगाना पड़ता है और थोड़ा से ठंडा हो तो इसके बाद इसको अच्छे से हाथों से मिला मिला के इसका डोव बनाने का कोशिस कर रहे हैं अब बस गोल-گोल लोई बना कर उसको Cuttori का सेब देना है और फिर जो आलू का मसाला तईार किये हैं उसको भर कर इसको बंद करते जाना है और एक एक करके इसी तरह से सभी को बनाते जाना है और जब पूरा भर जाएगा बना के तो उसके बाद में इसको इटली का साचा में दे देंगे और लास्ट में यहाँ पे घुड़ वाली भी बना रहे हैं बच्चों को गुड़ वाला करके छोड़ देंगे ताकि पता चले कि गुड़ वाला है यह तो यहां पे इस तरह से बना ले रहे हैं और उसके बाद में सभी को इटली साचा में दे देंगे और उसमें पानी जो है पूरा अच्छे से उबल रहा है तो इसलिए अब सब को डाल देंगे यहां पे जितना भ करें और वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा ताकि मैं मोटिवेट हो सकूँ तो यहां पे सभी को एक एक करके डाल दिये हैं और अच्छे से इसको ढग देंगे और फिर इसको पंदरा से बीस मिनिट के लिए पकने देंगे तो उसके बाद में यह पक जाएगा और फिर खा तो हमारा आलू का पीठा बनके रीडी हो गया है और हम लोग इसे धन्या का पत्ता के चटनी जो है उसी के साथ खाने वाले हैं तो यहां पे धन्या पत्ता के चटनी निकाल ले रहे हैं और उसके बात में आज दो पहर के टाइम में जो बनाया थे लौकी की सबजी वह उसक के साथ खाने वाले हैं तो आज का बलोग मेरा बस यहीं तक का था रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कर दे